इसराइल हमास युद्ध के बाद से ही लाल सागर, बाबल मंडेप और एडन की खाड़ी एक आग का दर्या बने हुए हैं और यमन का हूती बार बार इन इलाकों में पस्चमी देशों और इसराइल से जुड़े जहाजों पर मिसाइल, रॉकेट और ड्रोन हमले कर रहा है हूती के इन हमलों से इस पूरे इलाके में मालवाहग जहाजों का आना जाना पूरी तरहा से बंद हो गया है लेकिन अगर कोई जहाज इन रास्तों पर आने की हिम्मत जोटाता है तो हूती उसे वहीं उड़ा देता है यहां तक कि अमेरिका और बिटेन जैसे देशों ने अपने युधपोत इन इलाकों में तैनात किये हुए हैं लेकिन इसके बावजूद हूती के होसले पूरी तरहा से बुलंद है और अब हूती ने एक बार फिर एड़न की खाड़ी में चार जहाजों पर ताबरतोड हमले किये हैं हूती का कहना है कि उसने ड्रोन और नौसैनिक मिसाइलों से अमेरिकी युधपोत पर हमला किया है हूती के मुताबिक उसने MSC दार्विन शिप, MV यॉक टाउन और MSC गिना पर हमला किया है वहीं दूसरी तरफ 10 अप्रेल 2024 को अमेरिकी सेना ने कहा था कि उसने एड़न की खाड़ी में एक एंटी शिप बैलेस्टिक मिसाइल को इंटरसेप्ट किया है जो संभवता हूती द्वारा MV यॉक टाउन की तरफ दागी गई थी इस हमले में कोई हताहत या नुकसान नहीं हुआ है वहीं दूसरी तरफ इस हमले को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर याया सारी का भी बयान आ गया है जिसमें उन्होंने अमेरिकी युद पोत पर हमले की बात कही है आपको बता दे कि लाल सागर में हूती के इन हमलों की वज़ा से दुनिया का शिपिंग कारोबार चर मरा गया है जिसकी वज़ा से माल ढूलाई करने वाली कमपनियों को अपने जहाजों को लंबे रास्ते से होकर भेजना पड़ रहा है ये रास्ता दक्षिन अफ्रीका होते हुए जाता है जो बेहद ही खर्चीला है लेकिन अब हूती ने एलान किया है कि वो नए रूट केप आफ गुड होप वाले रास्ते पर भी पश्च्वी देशों के जहाजों को निशाना बनाएगा और ऐसे में इसराइल हमास युद का दाइरा बढ़ने का खत्रा मंडरा रहा है अमेरिका को डर है कि कहीं ये युद पूरे मिडलीस्ट में ना फैल जाए हाला कि अमेरिका और बिटेन ने यमन में हूती के ठिकानों पर कई हवाई हमले भी किये थे लेकिन उसकी वज़ा से हूती की ताकत में कोई कमी नहीं आई है बल्कि उसने और आकरामक तरीके से हमले करना शुरू कर दिया है